नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे क्यूट एक्टर अरिजीत तनीजा के बारे में दोस्तों अरिजीत का जन 10 नवंबर 1992 को हुआ था और आज ये महज 30 साल के हैं अरिजीत एक भारती अभिनेता और मॉडल हैं जो की मुख्य रूप से हिंदी टेलिविजिन में काम करते हैं इन्होंने अपने करियर की शुरुवात MTV स्प्रिट्स विला 6 में एक प्रतियोगी के रूप में की थी इन्होंने जी टीवी के कुमकुम भाग्य कलीरे, कलर्स टीवी के नागिन 5 और नागिन 6 जैसे कई TV फिक्षन नाटकों में अभिने किया है अब बात करते हैं अरिजीत के सभी सीरियल के बारे में लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना बिलकुल ना भूलें दोस्तो अभिजीत ने अपने करियर की शुरुआत साल 2013 में MTV स्प्रिट स्ट्रिला छे से की थी और वहां पर यह तेरवे स्थान पर रहे थे 2014 से 2016 तक इन्होंने सीरियल कुम कुम भागे में पूरब खना का किरदार निभाया था तो वहीं 2015 में इन्होंने सीरियल प्यार को हो जाने दो में बिलाल खान का किरदार निभाया था साल 2016 में इन्होंने प्यार तुने क्या किया सीरियल में मेजवान का किरदार निभाया था साल 2017 में इन्होंने सीरियल नादिन में इशान की भूमी का निभाई थी साल 2018 में इन्होंने जी टीवी के एक शो कलीरे में विवान कपूर का किरदार निभाया था साल 2019 से 2020 में इन्होंने सीरियल बहु बेगम में अजान अक्थर मिर्जा का किरदार निभाया था साल 2021 में यह कलर्स टीवी के फेमस शो नागिन पांच में दिखे थे तो वहीं साल 2021 से 22 में सीरियल नांत, जेवर या जनजीर में शम्भू ठाकुर का किरदार निभाया था साल 2022 में इन्होंने सीरियल बन्नी चाउ होम डिलिवरी में अगस्ति कपूर का किरदार निभाया था और बात करें लेटेस्ट अपडेट्स की तो यह 2023 में एक फियर फेक्टर खतरों के खिलाडी 13 में भी ऐस अ कंटेस्टेंट नजार आ रहे हैं दोस्तो अरिजीत ने एक्टिंग के साथ साथ कई सारी म्यूजिक वीडियो जैसे नसीबा, फरिष्टा, एक दफा तो मिल म्यूजिक वीडियो में काम किया है तो आपको अरिजीत का कौन सा सीरियल सबसे ज़्यादा पसंद है हमें कमेंट में जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और सलिबर्टी टीवी हिंदी चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें